कोई न जाने कितना भोला होता है ये बचपन लगे शहत सी कानों में भी पैंजनिया की चंचन ठुमक ठुमक के किलक किलक के पूरे घर में डोले मा से अपनी ही जुबान में जाने क्या क्या बोले कुछ ऐसी ही थी हमारी प्रियंका मैडम आज से ठीक बाईस साल भेले क्यों एज तो सही बता रही हूँ न मैं 29 ओफ नविंबर 1990 प्रियंका मैडम ने जन लिया और मैम के प्यारे से छोटे से क्यूट से चहरे को देखकर आंटी ने यही कहा होगा और जब ये नन्ही मुन्नी से परी परी ने तो साबित कर दिया Yes, she is the best और ये जो मेरी best वाली प्रियंका मैडम है न इनके एक नहीं, दो नहीं, तीन भी नहीं, चार भी नहीं बलकि बहुत सारे best friends हैं, अब ये है ही इतनी best कि इनके सारे friends इनके best friend बन जाते हैं यारो दोस्ती बड़ी ही हसीन है ये नहो तो क्या फिर बोलो ये जिन्दगी है कोई तो हो राजधार बेहरस तेरा हो यार कोई तो हो राजधार क्या सोच रहे हो अभी इनकी friends की list खतम थोड़ी हुई है अभी तो हम बाकी हैं हुजूर ये हूँ मैं बिलकुल इनके जैसे दिखती हूँ ना सब यही कहते हैं और हम सबसे यह कहते हैं लुक, लुक, वी आट्विन्स खसमानोखा, जड़वा, ट्विन्स मुझ में थोड़ा घुसा है मुझ में प्रेम है मुझ में थोड़ा घुसा है मुझ में प्रेम है अर फिर भी लगता है अं तुम बिलकुल सेम है और कुछ-कुछ घटी प्रियांका मैम, जो थोड़ी सी मोटी है, मेरे जैसी, लेकिन बहुत क्यूट भी है जो थोड़ी सी सेंटी है, पर बहुत प्यारी है, जो हर सुभा आंटी से डाट खाती है मॉंटो, जल्दी उठो, लेकिन बाद में आंटी को मना भी लेती है अपनी प्यारी सी मुस्कान से लोगों को इतना प्यार देती है कि उनका हर एक फ्रेंड उनहीं से अपना सीक्रेट शेयर करता है तो अब बिना कुछ ज्यादा बोले आपके हापी वाले बर्दे पे मैं अंजनी बस यही कहना चाहूंगी